Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम लोग basic electrical engineering का पार्ट नंबर फिफ्थ डिस्कस करेंगे। Question number 70, which of the following lamp will have the lowest resistance at room temperature. Friends, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन से बल्ब का रेजिस्टेंस सबसे कम होगा। फ्रेंड्स, ऑप्शन में आप देख रहे होंगे जो वोल्टेज की वैल्यू है सब में सेम है। इसका मतलब फ्रेंड्स क्या हुआ कि वोल्टेज की वैल्यू कांस्टेंट है, तो उस केस में फ्रेंड्स पावर का जो फार्मूला होता है आप क्या लिख सकते हैं, P equal to V square upon R। ठीक है, तो आप सिंपल क्या लिखिए, आप लिखिए यहाँ पे P equal to V square upon R। ठीक है, यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ R one equal to V one square upon P one. ठीक है, अगर मैं वोल्टेज की वैल्यू कांस्टेंट है यहाँ से तो टू ट्वेंटी वोल्ट हो गई, पावर कितनी हो गई हंड्रेड वॉट। ठीक है, अगर मुझे आर टू लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा, V two square upon P two. Voltage की वैल्यू कितनी है सब में सेम है तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर। ठीक है, फिर यहाँ भी स्क्वायर कर लीजिए ऑन पी टू की वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स ट्वेंटी फाइव वोल्ट। अगर मुझे आर थ्री लिखना होगा तब मैं क्या लिखूंगा, V three square upon P three. है ना, वोल्टेज की वैल्यू सब में सेम है तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर और पावर की वैल्यू कितनी है सिक्सटी वॉट। अगर मुझे आर फोर लिखना होगा तब मैं क्या लिखूंगा, वी फोर का square upon P four. Voltage की वैल्यू सब में सेम है टू ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन पावर की वैल्यू कितनी है टू हंड्रेड वॉट। इसका मतलब फ्रेंड्स क्या हुआ, जो वोल्टेज की वैल्यू है सब में सेम है टू ट्वेंटी वोल्ट, तो फिर रेजिस्टेंस क्या हो गया, पावर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। तो फिर इससे मैं आपको क्या बता सकता हूँ, अगर पावर की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी रेजिस्टेंस वैल्यू क्या वो सबसे कम होगी। तो अगर मैं पी आर फोर की बात करूँ तो आर फोर जो है उसमें पा, पावर की वैल्यू क्या है सबसे ज़्यादा है टू हंड्रेड वॉट है, इसका मतलब उसका रेजिस्टेंस क्या होगा सबसे कम होगा as compare to R one, R two और आर थ्री के कंपेयर में। क्यों? क्योंकि जो पावर है सबसे ज़्यादा पी फोर की ज़्यादा है ना, तो उसका रेजिस्टेंस भी क्या होगा सबसे कम होगा। तो एक बार चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है, तो फिर ऑप्शन में जो हमारा डी होगा उसमें करेक्ट हो जाएगा टू हंड्रेड वॉट, क्योंकि टू हंड्रेड वॉट की पावर ज़्यादा है as compare to option number A, option B, option number C के कंपेरिजन में। ठीक है, question number eighteen, four bulb hundred watt bulb are connected in parallel across two hundred volt supply lines if one bulb get fuse. तो फिर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि चार बल्ब हैं जो पैरेलल में कनेक्टेड है और उनमें से एक जो बल्ब है वो फ्यूज हो गया तो बाकी के बल्ब पे क्या फर्क पड़ेगा। फिर अगर बल्ब जो है पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं और उनमें से कोई अगर एक बल्ब फ्यूज हो जाता है तो फिर उस केस में क्या होता है, जो बाकी के बल्ब है वो जलते रहेंगे। मीन्स ऑप्शन में जो हमारा सी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। उसमें nineteen, the SI unit for energy is. तो फ्रेंड जो एनर्जी की जो एसआई यूनिट होती है वो जूल होती है। मीन्स ऑप्शन में जो हमारा ए होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा।
उसमें twenty, a flow of one lakh electrons per second constitutes a current of. तो फ्रेंड बेसिकली आपसे इसमें करंट की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप क्या करिए, करंट का जो फार्मूला होता है एक तो होता है I equal to Q upon T, तो आप ऐसे लिखेंगे, पहले मैं लिखता हूँ नंबर एन की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको वन लाख, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज कितना होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, और फ्रेंड टाइम आपको गिवन है वन सेकेंड, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए आई बराबर क्या होता है क्यू अपॉन टी, ठीक है, और फ्रेंड क्यू बराबर क्या होता है, क्यू बराबर होता है एन ई, ठीक है। तो फ्रेंड बेसिकली यहाँ से क्या हो जाएगा N equal to I T. I आपको फाइंड आउट करना है तो आप क्या लिख सकते हैं, आई बराबर एन ई अपॉन टी। अब सिंपल आप वैल्यू पुट कर दीजिए, ये इसको मैं क्या लिख सकता हूँ वन इंटू टेन की पावर फाइव लिख सकता हूँ ना, multiply by one into six ten की पावर माइनस नाइनटीन अपॉन कितना हो जाएगा वन। तो फ्रेंड ये आपको कितना मिलेगा वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टीन एम्पेयर। एक बार चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है। तो फ्रेंड ऑप्शन में जो हमारा बी है वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number twenty one, what will be the cross sectional area in square meter of an 18 meter long cylindrical wire when the resistivity of the wire is 0.67 ohm meter and the resistance of the wire is 12 ohm. तो फ्रेंड बेसिकली आपको इसमें एरिया की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो इसको सॉल्व करते हैं। फ्रेंड देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि क्या क्या वैल्यू आपको गिवन है। देखिए फ्रेंड लेंथ आपको गिवन है, लेंथ आपको गिवन है 18 मीटर, ठीक है। एरिया आपको फाइंड आउट करना है, रेजिस्टिविटी आपको गिवन है zero point six seven ohm into metre, R आपको गिवन है ट्वेल्व ओम, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सिंपल आर बराबर रेजिस्टेंस का तो फार्मूला होता है rho into L upon A, इसमें वैल्यू पुट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं ए निकालूंगा तो मैं क्या लिख सकता हूँ rho into L upon R, क्योंकि मुझे एरिया ही फाइंड आउट करना है। रेजिस्टिविटी की वैल्यू है zero point six seven, length आपको गिवन है एटीन मीटर, है ना, और रेजिस्टेंस आपको गिवन है ट्वेल्व। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा वन पॉइंट जीरो जीरो फाइव, ठीक है। यानी मैं इसको क्या लिख सकता हूँ R equal to one square metre. एक बार चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है हमारा। तो ऑप्शन में जो हमारा सी होगा वो उस पर करेक्ट जाएगा। फ्रेंड्स आज हमने basic electrical engineering का पार्ट नंबर फिफ्थ डिस्कस किया। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.